हेलो फ्रेंड्स, upsc exam में आपका स्वागत है। सो, आज हम यहाँ पे ancient history का लेक्चर नंबर 23 स्टार्ट करने जा रहे हैं। मौर्यन एम्पायर के बारे में डिटेल में देखेंगे। पार्ट नंबर वन है। सो पार्ट नंबर वन में हम यहाँ पे chandragupta maurya और बिंदुसार के बारे में देखेंगे डिटेल में। पार्ट नंबर टू होगा, उसमें हम अशोका के बारे में देखेंगे। मेनली हम यूपीएससी मेंस के लिए यहाँ पे यहाँ पे डिटेल में चल रहे हैं। सो फर्स्ट टॉपिक है यहाँ पे डायनेस्टी ऑफ चंद्रगुप्ता के बारे में देखेंगे। सो, यहाँ पे जो ओरिजिन है मौर्यन का, सो ये क्लियर नहीं है कि यहाँ पे अलग अलग थ्योरी सामने आती हैं। जैसे कि ग्रीक के द्वारा बोला गया है कि ये नॉन वॉरियर क्लैन से बिलोंग करते हैं, हिंदूज का मानना है कि शूद्र क्लैन से बिलोंग करते हैं, बुद्धिस्ट का मानना है यहाँ पे क्षत्रिय से ही बिलोंग करते हैं। लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर जो स्कॉलर्स हैं उनका कहना है कि chandragupta maurya एक क्षत्रिय थे और इसी को यहाँ पे आधार मानकर यहाँ पे यही मानते हैं सभी। चलिए देखते हैं यहाँ पे chandragupta maurya, यहाँ पे जो फाउंडर हैं, ठीक है, मौर्यन डायनेस्टी की यहाँ पे जो स्थापना की गई है वो chandragupta maurya के द्वारा की गई है with the help of Chanakya या कौटिल्य या विष्णुगुप्त, यहाँ पे तीन नेम है। सो, यहाँ पे ग्रीक स्कॉलर्स के अनुसार इनके अलग अलग नेम्स हैं, जैसे कि सेंड्रोकोटस या एंड्रोकोटस, ठीक है। इसका मतलब होता है काइंड टुवर्ड्स फ्रेंड्स, जो कि बहुत ज्यादा दयालु होता है अपने मित्रों के, ठीक है। तो यहाँ पे जो डायनेस्टी है चंद्रगुप्त के बारे में यहाँ पे अलग अलग ओपिनियंस हैं अलग अलग हिस्टोरियंस के, क्या क्या हैं वो भी देख लेते हैं। अगर विशाख दत्त के द्वारा जो मुद्रा राक्षस यहाँ पे लिखी गई है, सो इनके अनुसार यहाँ पे जो मदर है चंद्रगुप्ता की, सो एक ब्यूटीफुल स्लेव थी, सो उसका नाम था मूरा। अब यहाँ पे इनकी शादी हुई थी नंद के साथ, ठीक है, जो नंद जो राजा था, सो उसी से यहाँ पे चंद्रगुप्त यहाँ पे जो इसका नाम है, ठीक है, को यहाँ पे मौर्य नाम से भी जाना जाता है, इसलिए यहाँ पे मौर्यन डायनेस्टी, ठीक है। तो यहाँ पे वहां जो महावंश है इसमें यहाँ पे बताया गया है कि जो मदर है चंद्रगुप्त की वो एक क्वीन थी यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे राजा की जो एरिया था उसका नाम था यहाँ पे मौर्य नगर। अब यहाँ पे किसी दूसरे राजा ने मौर्य जो नगर था, मौर्य नगर था, उसके ऊपर यहाँ पे आक्रमण किया। यहाँ पे ये जो युद्ध हुआ था इसमें यहाँ के जो रूलर थे वो यहाँ पे मार दिए गए थे। ऐसे में यहाँ पे जो क्वीन है वो पुष्पापुर में चली गई थी। यहाँ पे वहां पे इन्होंने एक मेल चाइल्ड को यहाँ पे जन्म दिया जिसका नाम था चंद्रगुप्ता। क्लियर है। तो यहाँ पे और एक ओपिनियन यहाँ पे कि जो चंद्रगुप्त है वो यहाँ पे चंद्रगुप्त यहाँ पे एक मौर्य जो क्षत्रिय क्लैन है, सो इससे यहाँ पे बिलोंग करते हैं। और यहाँ पे जो इनके फादर हैं वो इस क्लैन के यहाँ पे हेड थे, जिसकी मृत्यु यहाँ पे नंदा के द्वारा की गई थी यहाँ पे बैटल में। सो ऐसे में यहाँ पे जो इसका इनका यहाँ पे पूरा जो राज्य था उसे यहाँ पे मिला लिया था मगध में ही, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात यहाँ पे बोली गई है।
सो, इस प्रकार से यहाँ पे जो चंद्रगुप्त ये यहाँ पे दुश्मन है नंदा के। तो यहाँ पे ये काफी समय तक यहाँ पे चुप रहे, तो उन्होंने यहाँ पे जो नंदा की जो सर्विसेज थी उसे यहाँ पे स्वीकार करा। तो यहाँ पे मेनली बदला लेना चाहते थे कि जब भी यहाँ पे मौका मिलेगा तो वो यहाँ पे नंदा को मार देंगे, लेकिन वो इसमें सफल नहीं हुए, उसे यहाँ पे देश निकाला दे दिया गया, ठीक है। तो इस प्रकार की यहाँ पे बहुत सारी अलग अलग यहाँ पे स्टोरीज देखने को मिलती हैं। सो, यहाँ पे जो एक जस्टिन, यहाँ पे एक ग्रीक राइटर है, सो इनका मानना है कि जो चंद्रगुप्त है यहाँ पे एक जो गरीब मैन है, ठीक है, उनके यहाँ पे बेटा था, यहाँ पे सन था। बट यहाँ पे जो मेजोरिटी ऑफ स्कॉलर्स का मानना है कि यहाँ पे चंद्रगुप्त क्या थे, यहाँ पे एक क्षत्रिय थे, ठीक है। तो chandragupta maurya का जन्म हुआ था 345 बीसी में हुआ था। सो चलिए आगे की स्टोरी हम देखते हैं कि क्या क्या हुआ था। So meeting with the Chanakya. So one important event जो चंद्रगुप्त के बचपन में हुआ था वो था चाणक्य के साथ जब इनकी मीटिंग हुई थी। सो, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है कि चंद्रगुप्त यहाँ पे बचपन में क्या कर रहे थे कि दूसरे बच्चों के साथ जो गांव के बच्चे थे उनके साथ एक प्ले यहाँ पे खेल रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो प्ले यहाँ पे खेल रहे थे, सो इसमें एक रॉयल गेम यहाँ पे शाही गेम खेली जा रही थी जिसमें चंद्रगुप्त एक राजा बने हुए थे और यहाँ पे जो दूसरे लड़के थे वो दरबारी बने हुए थे और यहाँ पे चंद्रगुप्त न्याय कर रहे थे, ठीक है। तो इसी से चाणक्य बहुत ज़्यादा खुश हो चुके थे, प्रसन्न हो चुके थे और उन्होंने यहाँ पे ब्रिलियंट चाइल्ड देखा और यहाँ पे जो इनके प्रोटेक्टर्स थे चंद्रगुप्त के, उन्हें यहाँ पे पैसे दिए और यहाँ से वो चंद्रगुप्त को लेके अपने साथ चल दिए। सो यहाँ पे उसके बाद तक्षशिला में जो स्टडी करवाई गई, चाणक्य यहाँ पे जो चंद्रगुप्त को तक्षशिला ले गए और यहाँ पे उनकी एजुकेशन यहाँ पे आगे की पूरी करवानी शुरू की। तक्षशिला यहाँ पे मेन सेंटर एजुकेशन का एक हब है, ठीक है। बहुत दूर दूर से यहाँ पे जो लोग हैं वो एजुकेशन प्राप्त करने के लिए आते थे। सो चंद्रगुप्त यहाँ पे आठ साल तक रहा तक्षशिला में और इन्होंने यहाँ पे मिलिट्री एजुकेशन प्राप्त की और साथ में यहाँ पे जो चाणक्य हैं वो भी इन्हें यहाँ पे टाइम टू टाइम एजुकेशन दिया करते थे। क्लियर है। तो उसके बाद यहाँ पे जो अदर ओपिनियंस है वो भी देख लेते हैं। सो अदर ओपिनियंस में यहाँ पे चंद्रगुप्ता ने यहाँ पे जो अपना चाइल्डहुड है वो पाटलिपुत्रा में यहाँ पे व्यतीत किया था, ना कि तक्षशिला में, कुछ लोगों का ऐसा मानना है। तो यहाँ पे जब ये बड़े हुए तो इन्होंने क्या करा, नंदा के यहाँ यहाँ पे रोजगार यहाँ पे प्राप्त किया यहाँ पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब उसकी जॉब चली गई तो वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे गुस्सा हो गया नंदा से, ठीक है। ऐसी यहाँ पे एक कहानी भी सामने मिलती है। तो ऐसे में यहाँ पे उन्होंने सोचा कि वो यहाँ पे जितना भी ये अत्याचारी शासक है यहाँ पे नंदा, इसके यहाँ पे शासन को वो बिल्कुल ही खत्म कर देंगे। तब वो यहाँ पे इधर उधर घूमते हुए तक्षशिला में तो उनकी मुलाकात हुई चाणक्य के साथ। चाणक्य यहाँ पे वो भी क्या कर रहे थे, नंदा को खत्म करने के लिए प्लानिंग बना रहे थे। दोनों यहाँ पे मिल गए, ठीक है, चंद्रगुप्त और चाणक्य। तो ऐसे में दोनों जब मिले, इन्होंने प्लानिंग करा कि किस प्रकार से यहाँ पे नंदा को खत्म किया जा सके। चैन जो चाणक्य थे ये भी यहाँ पे दुश्मन थे नंदा के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि एक दफा यहाँ पे जो ये नंदा जो राजा था, अब यहाँ पे ये लग्जरियस आइटम में इतना ज़्यादा व्यस्त रहता था, यहाँ पे इसका शासन की तरफ यहाँ पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं होता था, ठीक है। तो एक बार क्या हुआ कि फॉरेनर से यहाँ पे अटैक यहाँ पे बढ़ते जा रहे थे, तो चाणक्य ने यहाँ पे समझाया राजा को कि आपको यहाँ पे राज्य की तरफ ध्यान देना चाहिए, इस प्रकार से यहाँ पे समझाने लगे। लेकिन यहाँ पे राजा को लगा कि यहाँ पे ये तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे राजा के साथ बात कर रही है तो अच्छी बात नहीं है। तो उसने यहाँ पे बेइज्जती करके यहाँ पे इसे जो सभा हो रही थी उस सभा से इसे जाने के लिए बोल दिया। तो अब यहाँ पे चाणक्य को बहुत गुस्सा आया, तो उसने क्या करा, यहाँ पे जो इनकी यहाँ पे चोटी है, यहाँ पे जो केश, यहाँ पे जो बाल हैं वो उन्हें खोल दिया और कसम खाई कि वो तब तक यहाँ पे अपने बालों को नहीं बांधेंगे, तब तक चोटी नहीं करेंगे जब तक कि वो नंद डायनेस्टी को खत्म ना कर दें। क्लियर है? तो यहाँ पे ये स्टोरी थी। उसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं कि अलेक्जेंडर के साथ किस प्रकार से यहाँ पे मीटिंग हुई चंद्रगुप्ता की। सो, यहाँ पे जो प्लूटार्च यहाँ पे ग्रीक स्कॉलर्स हैं उन्होंने लिखा कि चंद्रगुप्त यहाँ पे अलेक्जेंडर के साथ तक्षशिला में या इसके आसपास यहाँ पे इनकी मुलाकात हुई थी। तो यहाँ पे कुछ समय अलेक्जेंडर के साथ रहे, यहाँ पे इन्होंने एडवाइस करा अलेक्जेंडर को कि नंद किंगडम के ऊपर अटैक करने के लिए जब वो ब्यास नदी को क्रॉस कर देंगे। लेकिन यहाँ पे अलेक्जेंडर कुछ ऐसी बातें होती हैं कि वो उसे बहुत ज़्यादा नाराज हो जाते हैं और उन्हें अरेस्ट करने का ऑर्डर दे देते हैं। ऐसे में जो चंद्रगुप्त है वहाँ से भाग जाते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने ये जो आर्मी में रह के काफ़ी कुछ सीखा अलेक्जेंडर से, ठीक है। इसके बारे में हमने जो लास्ट वीडियो किया था यहाँ पे मैगस्थनीज और इंडिका जो बुक थी, सॉरी अर्थशास्त्र और इंडिका जो दो बुक के बारे में हमने डिटेल में देखा, उसमें हमने अलग अलग यहाँ पे देखा था कि क्या क्या स्टोरीज थी। क्लियर है? तो नेक्स्ट यहाँ पे कॉन्क्वेस्ट के बारे में देख लेते हैं, चंद्रगुप्त की कौन कौन सी उन्होंने जीत प्राप्त की थी। सो पहला तो यहाँ पे कॉन्क्वेस्ट ऑफ पंजाब, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे जो जो हिस्टोरियंस है अब वो इस दुविधा में है कि यहाँ पे chandragupta maurya ने पहले मगध को यहाँ पे जीता या पहले पंजाब को जीता। क्लियर है? तो अगर हम ग्रीक की बात करें, ग्रीक के द्वारा यहाँ पे बोला गया कि उसने सबसे पहले पंजाब को जीता। अगर इंडियन स्कॉलर्स की बात करें तो उनके द्वारा बोला गया कि उन्होंने पहले मगध को जीता। ठीक है, तो देखते हैं क्या कहानी है यहाँ पे। लेकिन महावंशा में क्या लिखा हुआ है कि चाणक्य और chandragupta maurya इन्होंने फर्स्ट अटैक करा था मगध के ऊपर, ठीक है, मगध के ऊपर अटैक करा था, लेकिन वो इसमें विजय नहीं हो पाई।
तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपना जो प्लान था वो चेंज कर दिया, ठीक है। उन्होंने पहले पंजाब को जीता। तो यहाँ पे मगध से अटैक करने से पहले दोनों ने यहाँ पे क्या करा, पंजाब को जीता। तो ऐसे में यहाँ पे जो ग्रीक स्कॉलर्स हैं वो इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, कि उन्होंने यहाँ पे पहले पंजाब को जीता था। सो वहाँ वंशा में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य, इन्होंने क्या करा, यहाँ पे जो सिटीज़ और विलेजेस है उसे यहाँ पे जीतने की कोशिश करी। यहाँ पे बहुत सारे जो विलेज और सिटीज़ हैं वो सभी ने यहाँ पे हाथ मिला लिए थे, मतलब कि सभी यहाँ पे एक थे। लेकिन यहाँ पे जो चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य यहाँ पे इन्हें हरा ना पाए, वो यहाँ पे हार चुके थे चंद्रगुप्त मौर्य और जो चाणक्य स्टार्टिंग में यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, जब वो यहाँ पे सब कुछ हार गए तो वो इधर उधर यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे घूमने लगे, यहाँ पे चले गए। तो उसके बाद यहाँ पे घूमते घूमते वो एक गांव में पहुंचे और वहां पे उन्होंने एक डिस्कशन सुना, बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन था यहाँ पे सन और उसकी मदर के बीच में। तो मदर यहाँ पे अपने बच्चे को यहाँ पे खाना दे रही थी और जो उसका बच्चा था वो क्या कर रहा था, यहाँ पे जो रोटी दी गई थी वो उसे बीच में से खा रहा था, साइड में से नहीं खा रहा था। तो उसकी माँ ने यहाँ पे बच्चे को बोला कि या तुम बेवकूफ़ हो, क्या तुम मूर्ख हो कि जो तुम चंद्रगुप्त की जैसे यहाँ पे गलती कर रहे हो, जैसे कि उसने गलती की थी। वो बाहर खड़े यहाँ पे सुन रहे थे इस बात को। ऐसे में उन्होंने बोला कि यहाँ पे इन्होंने क्या करा था कि इन्होंने यहाँ पे मगध के अंदर सिटीज और जो विलेजेस हैं उसे जीतने के लिए चले गए, ना कि जो बॉर्डर एरियाज है उसे कैप्चर नहीं किया इन्होंने, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पे इन्हें एक आइडिया आया, इन्हें आंखें खुल गई कि हाँ भी हमने यहाँ पे कहाँ पे गलती की थी। तो उन्होंने यहाँ पे जो अपना माइंड है वो चेंज करा और उन्होंने पंजाब को यहाँ पे जीतना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पे जब अलेक्जेंडर पंजाब को छोड़ के गया तो यहाँ पे जो चाओस यहाँ पे ये पंजाब में, ठीक है, शासन कर रहे थे। 325 बीसी में यहाँ पे जो इनके रिप्रेजेंटेटिव थे फिलिप, तो उसकी किसी ने यहाँ पे हत्या कर दी। तो ऐसे में चाणक्य और चंद्रगुप्त ने डिसाइड करा कि यहाँ पे ये जो एडवांटेज आया है इस सिचुएशन का यहाँ पे लाभ उठाना चाहिए। तो इन्होंने यहाँ पे अपनी ऑर्गेनाइज, यहाँ पे जो आर्मी है उसे ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। यहाँ पे जैसे डाकू वगैरह हो गए, चोर वगैरह हो गए, बहुत सारे यहाँ पे अलग अलग इन्होंने अपनी सेना तैयार करनी शुरू कर दी, पंजाब के अलग अलग लोगों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। तो इस प्रकार इन्होंने अपनी यहाँ पे सेना तैयार की और यहाँ पे चंद्रगुप्त इनके कमांडर बन गए। लेकिन यहाँ पे ये जो आर्मी है, अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने रिवोल्ट कर दिया यहाँ पे ग्रीक्स के अगेंस्ट में, जिसकी वजह से यहाँ पे इनका जो राज्य था वो बिल्कुल ही हिल चुका था, क्योंकि इससे पहले भी यहाँ पे अस्थिरता, मतलब कि यहाँ पे कुछ भी कांस्टेंट नहीं था।
यहाँ पे बहुत सारे उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे थे। सो ऐसे में जब 323 बीसी में अलेक्जेंडर की यहाँ पे मृत्यु हो गई तो उससे ग्रीक्स और ज़्यादा यहाँ पे कमज़ोर हो गए। तो ऐसे में चंद्रगुप्त यहाँ पे आसानी से वो इस चीज़ का उन्होंने फ़ायदा उठा लिया। सो अंत में चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या करा, ग्रीक्स को यहाँ पे हरा दिया और उन्हें यहाँ पे नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया से बाहर निकाल दिया। तो 322 और थ्री, अ, 321 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने पंजाब को कैप्चर कर लिया। अब इसके बाद आती है बारी मगध की। सो पंजाब को यहाँ पे कैप्चर करने के बाद, ग्रीक्स को यहाँ पे पंजाब से बाहर निकालने के बाद इन्होंने मगध के ऊपर अटैक करा। सो नंदा यहाँ पे जो था इसकी वास्ट आर्मी थी, 2 लाख इन्फेंट्री थे, 20,000 कैवलरी थी, 2,000 चैरियट थे और 3,000 यहाँ पे एलिफेंट, इतनी विशाल सेना थी। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य यहाँ पे वास्ट आर्मी होने के बावजूद भी इसने क्या करा, मगध के ऊपर अटैक कर दिया। सो यहाँ पे जो रूलर थे मगध, अब वो यहाँ पे जो लग्जरियस लाइफ अपनी जीने में यहाँ पे व्यतीत करने में मस्त थे, उन्हें यहाँ पे इतना कुछ नहीं पता था और ना ही उन्हें एस्टिमेट था कि यहाँ पे जो चंद्रगुप्त की आर्मी आ रही है कितनी बड़ी आ रही है, क्या कर रहे हैं, उनकी क्या आगे चाल होने वाली है। सो इससे वो बिल्कुल बेखबर रहते थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मगध की हमने पहली विशेषताएं देखी थी, ठीक है, उसकी वजह से या और भी बहुत सारे कारण थे, या इनकी आर्मी इतनी ज़्यादा विशाल थी तो इन्हें घमंड था कि हमें कोई भी पराजित हरा नहीं सकता है, ठीक है, तो इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पे जब ये मगध के नज़दीक यहाँ पे पहुँच गए तब यहाँ पे नंदा ने जो अपने एक कमांडर इन चीफ था बदशाल, अब उसे यहाँ पे भेजा हमले के लिए, देखने के लिए। और यहाँ पे एक ब्लडी बैटल देखने को मिली जिसमें थाउजेंड्स ऑफ वॉरियर्स यहाँ पे मर चुके थे। और यहाँ पे जो मिलिंद पनो इनके द्वारा यहाँ पे बताया गया कि मिलियंस यहाँ पे लाखों की संख्या में यहाँ पे जो इस बैटल में लोग थे वो मर गए थे। अराउंड 1 लाख इन्फेंट्री मारी गई थी, 10,000 एलिफेंट्स, 1 लाख कैवलरी मैन, 5,000 जो चैरियटियर्स थे, ठीक है, चैरियट यहाँ पे रथ चालक थे वो भी यहाँ पे मर गए थे। तो इतनी ज़्यादा यहाँ पे तबाही देखने को मिली। 322 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध को यहाँ पे कब्जा कर लिया और यहाँ पे जो नॉर्थ इंडिया यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो एरिया था उसे अपने कंट्रोल में कर लिया था। और यहाँ पे जो मगध के लोग थे ये बहुत ज़्यादा खुश थे यहाँ पे नंदा की हार से। और यहाँ पे इन्होंने, क्योंकि यहाँ पे जो नंदा था एक तो यहाँ पे लो कास्ट से यहाँ पे बिलोंग करता था और उसका शासन इतना ज़्यादा खराब सा, इतना ज़्यादा अत्याचार लोगों के ऊपर करता था, सो यहाँ के जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा दुखी थे। सो ऐसे में उन्होंने स्वागत किया चंद्रगुप्त मौर्य का। सो उसके बाद सेल्यूकस के साथ यहाँ पे वॉर होती है 305 बीसी में। सो मगध और पंजाब की यहाँ पे जीत प्राप्त करने के बाद अदर जो बड़ी यहाँ पे जीत थी सेल्यूकस के ऊपर यहाँ पे जो इसने विजय हासिल की थी। तो यहाँ पे अलेक्जेंडर की मृत्यु के बाद यहाँ पे जो सिविल वॉर में हुई थी जो इनके और भी कमांडर्स थे। सो ऐसे में यहाँ पे जो सेल्यूकस था इसने यहाँ पे क्या करा, ये जो सिविल वॉर यहाँ पे चल रही थी सो इसमें यहाँ पे विजय होकर ये आया था और यहाँ पे जो अलेक्जेंडर के एशियन जो टेरिटरी थी उसे भी यहाँ पे ऑक्यूपाई कर लिया था यहाँ पे। सो सेल्यूकस यहाँ पे ये भी क्या था, अलेक्जेंडर की तरह ही यहाँ पे एम्बिशियस रूलर हुआ करता था और वो भी यहाँ पे इंडिया को कैप्चर करना चाहता था, ठीक है। उसने यहाँ पे अपने वेस्ट तरफ तो यहाँ पे कैप्चर कर लिया था, लेकिन अब वो अपने ईस्ट तरफ यानी कि इंडिया में अब वो दाखिल होना चाहता था, अब वो इसे कैप्चर करना चाहता था, ठीक है। तो इसने 306 बीसी में यहाँ पे एक टाइटल भी लिया था निकेतर, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है ये आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि ग्रीक्स को यहाँ पे, ग्रीस को यहाँ पे जीतने के बाद सेल्यूकस ने अपना प्लान बनाया कि वो यहाँ पे अलेक्जेंडर के द्वारा जो जो उसने पहले एरिया जीते थे अब वो उसे फिर से वापस लेगा। 305 बीसी ने बीसी में इसने इंडिया के ऊपर अटैक करा। अब लेकिन यहाँ पे इसे नहीं पता था कि जो पॉलिटिकल सिचुएशन है वो चेंज हो चुकी है। यहाँ पे chandragupta maurya यहाँ पे शासन कर रहा है, उसके साथ यहाँ पे चाणक्य भी इसका साथ यहाँ पे दे रहे हैं, ठीक है, जो इनके प्राइम मिनिस्टर थे जो कि बहुत ही पावरफुल है, ठीक है, और वो इस चीज़ से अनजान था यहाँ पे। तो यहाँ पे लेकिन यहाँ पे जो बैटल हुई थी हमारे पास इतना ज़्यादा इसका अकाउंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो सेल्यूकस है वो हार गया था यहाँ पे इस बैटल को, और यहाँ पे एक ट्रीटी साइन की थी chandragupta maurya के साथ में। और यहाँ पे क्या हुआ ट्रीटी में कि जो सेल्यूकस निकेतर की यहाँ पे डॉटर है हेलन, उसका यहाँ पे जो शादी है वो किसके साथ, chandragupta maurya के साथ कराई जाएगी। अब ऐसे में यहाँ पे जो चाणक्य थे अब वो यहाँ पे फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा सोच के तभी यहाँ पे स्टेप्स लिया करते थे। उन्होंने यहाँ पे जो संधि की थी इसमें दो तीन बातें थी यहाँ पे, ठीक है, इतना ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाने वाले हैं, लेकिन उसमें ये भी था कि अगर हेलन से जो पुत्र अगर प्राप्त होगा इन फ्यूचर में वो कभी भी यहाँ पे वारिस नहीं होगा, भारत में जो इसका शासन प्रणाली है यहाँ पे राज्य वो स्थापित नहीं करेगा, ना ही वो राजा बनेगा। इस प्रकार की यहाँ पे सभी संधियां वो पहले से करके रखता था। चाणक्य को पता था कि फ्यूचर में कभी भी लड़ाई झगड़ा ना हो, इसलिए यहाँ पे आज कदम उठाने बहुत जरूरी है और सोच समझ के यहाँ पे कदम उनके द्वारा उठाए जाते थे। क्लियर है। तो यहाँ पे हेलन के साथ यहाँ पे शादी हुई। तो उसके बाद यहाँ पे सेल्यूकस ने जो हैरत, कंधार, काबुल, बलूचिस्तान यहाँ पे ये चंद्रगुप्त को दिए। बदले में यहाँ पे चंद्रगुप्त ने भी यहाँ पे गिफ्ट दिया, ठीक है। गिफ्ट में यहाँ पे 500 हाथी यहाँ पे भेंट किए, ठीक है, सेल्यूकस निकेतर को। सेल्यूकस ने यहाँ पे एक मेगस्थनीज यहाँ पे जो राज्यदूत, ठीक है, यहाँ पे थे एम्बेसडर, उसे chandragupta maurya के कोर्ट में यहाँ पे भेजा। तो यहाँ पे जो ग्रीक्स हैं अब उसके बाद उन्होंने कभी भी आक्रमण नहीं किया भारत के ऊपर। क्लियर है। सो चलिए आई होप आपको सेल्यूकस निकेतर, ठीक है, यहाँ पे इनके बारे में भी समझ में आया होगा। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं।
कॉन्क्वेस्ट ऑफ वेस्टर्न इंडिया के बारे में। सो, यहाँ पे कुछ एविडेंस मिलते हैं कि जो चंद्रगुप्त हैं, अब यहाँ पे इन्होंने वेस्टर्न इंडिया जो था इसके कंट्रोल में आज का जो गुजरात और यहाँ पे कैथियावार है, ठीक है। सो यहाँ पे देख लेते हैं हम गुजरात, यहाँ पे कैथियावार, सो यहाँ तक का इसका यहाँ पे शासन था वेस्टर्न की अगर बात करें तो। तो यहाँ पे जो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन यहाँ पे मिलती है, सो जो राजा यहाँ पे रुद्रा दमन, सो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि जो पुष्प गुप्ता यहाँ पे, पुष्प गुप्ता यहाँ पे, सो ये गवर्नर थे यहाँ पे, ठीक है, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के अंडर यहाँ पे काम कर रहे थे, ठीक है, यहाँ पे गवर्नर थे। सो इनके देखरेख में यहाँ पे सुदर्शन लेक यहाँ पे इरिगेशन पर्पस के लिए बनाई गई थी, ठीक है, इसकी देखरेख में। इस प्रकार के यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेते हैं एग्जाम में, सो यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो पुष्पगुप्ता में यहाँ पे रूल कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे चंद्रगुप्त के बिहाफ पे यहाँ पे रूल कर रहे थे। सो वेस्टर्न टेरिटरी यहाँ पे ये चंद्रगुप्त मौर्य के अंडर थी। साउथ की अगर बात करें तो यहाँ पे विंध्याचल को क्रॉस करते हुए तो ऐसा भी लगता है यहाँ पे चंद्रगुप्त का ही भी यहाँ पे टेरिटरी हुआ करती थी साउथ में, मैसूर तक, ठीक है, मैसूर यहाँ पे हम देख लेते हैं, मैसूर यहाँ तक यहाँ पे टेरिटरी हुआ करती थी चंद्रगुप्त मौर्य की, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये जो तक्षशिला वाला इलाका है सो ये नहीं होता था, ठीक है, ये वाला नहीं होता था चंद्रगुप्त मौर्य, ये अशोका ने जीता था, उसके बारे में हम पार्ट नंबर टू में देखेंगे। और यहाँ पे क्या हुआ कि जो इंस्क्रिप्शंस यहाँ पे अशोका की इंस्क्रिप्शन यहाँ पे है, ठीक है, सिद्धपुर मैसूर में और जो मस्की हैदराबाद में, यहाँ से हमें मिलता है कि यहाँ पे जो मौर्यन शासन है वो मैसूर तक फैला हुआ था। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे जो अदर पेजेस है यहाँ पे Instagram, Facebook, Telegram, इन सभी को भी फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ पे कल से क्लास इलेवंथ की जो ज्योग्राफी का यहाँ पे जो बुक नंबर टू है फिजिकल ज्योग्राफी, उसके यहाँ पे कुछ चैप्टर्स रहते हैं, उसे भी हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे कल से, तो ज्योग्राफी भी यहाँ पे साथ में कंप्लीट हो जाएगी। सो नेक्स्ट यहाँ पे एक्सटेंट ऑफ एम्पायर्स। अब एम्पायर्स कहाँ तक फैला हुआ था? होल ऑफ द इंडिया यहाँ पे फैला हुआ था, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, कश्मीर और कलिंगा को छोड़ के इनके समय में। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो नॉर्थ में हिमालय तक था, यहाँ पे साउथ में मैसूर तक था, ईस्ट में देखा जाए तो ये बंगाल तक था, और यहाँ पे अरेबियन सी और हिंदू कोश सो वेस्ट में यहाँ तक फैला हुआ था। सो यहाँ पे जो कैपिटल है इनकी, ठीक है, वो क्या थी यहाँ पे पाटलिपुत्र थी। चंद्रगुप्त मौर्य की यहाँ पे मृत्यु के बारे में देखें तो इन्होंने 24 इयर्स तक यहाँ पे रूल किया था। इन्होंने अपने आखिरी समय में जैनिज्म को एडॉप्ट कर लिया था आखिरी स्टेज में। तो उन्होंने क्या करा, यहाँ पे साउथ की तरफ मूव करना शुरू किया। कहाँ पे किया, यहाँ पे श्रवण बेल गोला, सो अपने गुरु के साथ, बहादुर बाहू के साथ, ठीक है। तो कहाँ पे ये भी देख लेते हैं हम। सो स्वर्ण बेल गोला आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कर्नाटका में, ठीक है, इंडिया में कर्नाटका में देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो एरिया ऑक्यूपाई किया गया था, ठीक है। सो ये वाला जो एरिया ये क्या है यहाँ पे तक्षशिला, ठीक है, ये सॉरी कलिंगा, ठीक है। सो ये क्या है यहाँ पे कलिंगा, ठीक है। सो ये अशोका के द्वारा यहाँ पे ऑक्यूपाई किया जाएगा इसे। तो उसके बाद इस इन्होंने क्या करा यहाँ पे फास्ट यहाँ पे रखा, ठीक है, यहाँ पे डेथ, जब तक इन्हें डेथ मृत्यु प्राप्त नहीं हो जाती। सो जैनिज्म में यहाँ पे जो फास्ट रखा जाता है इसको क्या बोला जाता है, इसे संथारा बोला जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है यहाँ पे याद रखना मोक्ष प्राप्ति के लिए। सो ठीक है, 298 बीसी में मृत्यु इनकी हो गई थी। अब यहाँ पे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखें तो हमने वैसे भी पार्ट नंबर सॉरी जो लास्ट चैप्टर है अर्थशास्त्र और इंडिका, वहां पे भी हमने डिटेल में देखा था, लेकिन हमने जो वहां पे कुछ कवर नहीं किया था टॉपिक वो हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। जैसे किंग के बारे में देखा था हमने, और जो यहाँ पे म्यूनिसिपल कमेटी के बारे में भी देखा था, ठीक है, जो छः कमेटी बनाई हुई थी पांच पांच मेंबर्स की यहाँ पे, जैसे फॉरेनर्स की देखभाल करने के लिए, ठीक है, तो ये हमने वहाँ पे देखा था डिटेल में। अब उसके अलावा हम यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या रह गया था। मिनिस्ट्रियल काउंसिल के बारे में देखें यहाँ पे, सो चाणक्य के शब्दों में बोला जाए तो किंग यहाँ पे अकेला एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं संभाल सकता। अब जैसे यहाँ पे एक पहिए के ऊपर हम कोई भी व्हीकल नहीं चला सकते, इसी प्रकार से अकेला राजा कार्य नहीं कर सकता। सो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उसकी मदद करने के लिए। जो चाणक्य थे वो क्या थे यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर थे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के, क्लियर है। तो यहाँ पे और भी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज थी जैसे कि पुरोहित, पुरोहित यहाँ पे इंपॉर्टेंट, यहाँ पे रिलीजियस मैटर्स सब कुछ इनके अंडर यहाँ पे देखने को मिलते थे। उसके बाद यहाँ पे सनीदाता, तो ये यहाँ पे ट्रेजरर थे, ठीक है, सनीदाता। सेनापति मिलिट्री जो अफेयर्स थे, ठीक है, वो इनके अंडर आता था। अब द्वारका यहाँ पे जो पैलेस वर्क था जितना भी वो इनके अंडर आता था। फाइनेंस का जो सिस्टम था वो समाहर्ता के अंडर आता था। चीफ जस्टिस यहाँ पे जो उव्यक्रिका, ठीक है, इनके अंडर आता था। इसके अलावा यहाँ पे जो प्रशस्ता, ठीक है, यहाँ पे रिकॉर्ड जो डिपार्टमेंट था, रिकॉर्ड, ठीक है, वो इनके अंडर आता था। क्राइम कोर्ट यहाँ पे, सॉरी क्रिमिनल जो कोर्ट था वो प्रदेशिता के अंडर आता था। माइंस और इंडस्ट्रीज यहाँ पे जो कमंतिका इनके अंडर आता था। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अतविका के अंडर आता था। पुलिस डिपार्टमेंट यहाँ पे दंडपाल के अंडर आता था, ठीक है। सबसे बड़ी बड़ी पोस्टें हैं यहाँ पे जो इनके अंडर ये सारे डिपार्टमेंट आते थे। फोर्ट्स यहाँ पे जो किले यहाँ पे, ठीक है, दुर्गपाल इनके अंडर यहाँ पे रहता था ये। राजू का यहाँ पे रिवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, इनके अंडर यहाँ पे रहता था। सो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं प्रीलिम्स में, सो ये याद रखने आप लोगों ने। तो उसके बाद यहाँ पे प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखें तो यहाँ पे जो एम्पायर है चंद्रगुप्त का वो बहुत ज़्यादा विशाल था, बहुत ज़्यादा बड़ा था, और उसे यहाँ पे अलग अलग प्रोविंसेस में यहाँ पे डिवाइड करा गया था स्मूथ फंक्शनिंग के लिए। नॉर्थ वेस्टर्न जो प्रोविंस था, अब इसमें अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, पंजाब और सिंध, यहाँ पे इसकी जो कैपिटल है वो तक्षशिला। वेस्टर्न प्रोविंस के बारे में देखें जो आज का मालवा और जो गुजरात ये वाला हिस्सा है जो इसकी कैपिटल थी वो थी उज्जैन।
सदर्न प्रोविंस की अगर बात करें तो जो विंध्याचल माउंटेन से लेके मैसूर तक का नीचे वाला जो एरिया साउथ में, वो सब कुछ यहाँ पे सदर्न प्रोविंस में आता था। स्वर्णगिरी यहाँ पे इसकी कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है। ईस्टर्न प्रोविंस की बात करें, बंगाल और बिहार यहाँ पे ये वाले इलाके बने हुए थे, ठीक है। पाटलिपुत्र कैपिटल थी और जो पाटलिपुत्र थी वो पूरे साम्राज्य की भी कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये क्वेश्चन भी डायरेक्ट बन सकते हैं, सो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट टू नोट यहाँ पे देख लेते हैं, हर प्रोविंस यहाँ पे गवर्नर के अंडर होती थी जिन्हें कुमार बोला जाता था। कुमार यहाँ पे जनरली प्रिंस हुआ करते थे या रॉयल फैमिली के जो मेंबर्स होते थे वो होते थे। सो, यहाँ पे जो और भी अदर जो अधिकारी लोग होते थे वो कुमार की मदद किया करते थे, ठीक है, अलग अलग यहाँ पे। सो, यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट और सिटी एडमिनिस्ट्रेशन है वो इनकी देखरेख में आता था। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखिए, हर प्रोविंस को यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स में, सिटीज में, विलेज में इस प्रकार से यहाँ पे डिवाइड किया गया था। अब जैसे कि आज के समय में भी यहाँ पे किया जाता है, ठीक है, जैसे यहाँ पे इंडिया, उसके बाद यहाँ पे स्टेट्स या यूनियन टेरिटरीज देखने को मिलेगी, उसके बाद यहाँ पे इसे डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड करा गया है, ठीक है, उसके बाद सिटीज, ठीक है, फिर यहाँ जो ब्लॉक हो गया, विलेजेस हो गया, सो इस प्रकार से यहाँ पे जो सिटी का यहाँ सॉरी जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे हेड होता है उसे प्रदेशिका बोला जाता है या अध्यक्ष बोला जाता है। सो इसे आप आज के समय में जो डीसी होते हैं ना, डिप्टी कमिश्नर, उनके साथ आप इसे कोरिलेट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे इनका कार्य क्या था, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना, लैंड रिवेन्यू यहाँ पे कलेक्ट करना, और भी जो टैक्सेस हैं उन्हें यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कलेक्ट करना, ये सारे काम होते थे। इसके अलावा भी यहाँ पे देखभाल करना है, जैसे एग्रीकल्चर हो गया, इरिगेशन, फॉरेस्ट, माइंस, ये सब कुछ। अब यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग अधिकारी जो इनकी मदद किया करते थे। सो विलेज यहाँ पे ग्रामीणी के अंडर हुआ करता था, ग्रामीणी के ऊपर जो पोस्ट होती थी वो गोपा होती थी, ठीक है, इसे हम आगे समझते हैं। विलेज एडमिनिस्ट्रेशन, स्मॉलेस्ट यूनिट जो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन की क्या होती थी, विलेज, ठीक है। सो ग्राम भी आप बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे जो ग्राम थे वो इनके हेड हुआ करते थे। सो चाणक्य ने यहाँ पे इनके बारे में बहुत कुछ लिखा है विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। हेड ऑफ द विलेज ग्रामिक या ग्रामीणी बोला जाता था। सो इन्हें गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट नहीं किया जाता था, ठीक है, लोगों के द्वारा ही यहाँ पे चुने जाते थे और इन्हें कोई सैलरी भी नहीं दी जाती थी। और यहाँ पे, ठीक है, विलेजर्स के द्वारा ही चुने जाते थे। हर विलेज का यहाँ पे एक स्टेट ऑफिशियल यहाँ पे जो होते थे, जो स्टेट ऑफिशियल हर विलेज के जो होते थे उन्हें ग्राम भोजक या ग्राम जो ब्रीतक बोला जाता था। क्लियर है। सो ग्राम पंचायत भी यहाँ पे हुआ करती थी, जो छोटे मोटे मैटर हुआ करते थे वो सब कुछ यहाँ पे ग्राम पंचायत में सेटल किए जाते थे। सो यहाँ पे कोई सेंट्रल इंटरफेरेंस यहाँ पे नहीं की जाती थी, जो पंचायत की यहाँ पे वर्किंग होती थी। सो यहाँ पे पाँच से लेके दस गाँव तक यहाँ पे एक स्टेट ऑफिशियल यहाँ पे नियुक्त किया गया होता था जिसे गोपा बोला जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे जो गोपा होता था इसके अंडर यहाँ पे पाँच से दस गांव यहाँ पे आते थे जो देखरेख करते थे कि ये जो ग्रामीणी है उनके द्वारा किस प्रकार से यहाँ पे कार्य किया जा रहा है, सही से किया जा रहा है या नहीं। सो आठ सौ गोपा के ऊपर यहाँ पे एक जो होता था हेड इनका वो होता था स्थानिक, ठीक है। तो ये टर्म आप लोगों को पता होनी चाहिए, एग्जाम में अक्सर पूछ ली जाती हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, कोर्ट्स के बारे में देखें, बहुत सारे जो कोर्ट्स हैं यहाँ पे किंगडम में हुआ करते थे। कौटिल्य का यहाँ पे जो अर्थशास्त्र बहुत सारी हमें इंफॉर्मेशन देता है कोर्ट के बारे में। सो कोर्ट यहाँ पे जो डिसाइड करते हैं दो विलेजेस के यहाँ पे जो केसेस होते थे, जो कोर्ट दो गाँव के जो केस होते थे उसे हैंडल करते थे, उससे यहाँ पे जनपद संधि बोला जाता था, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है नेम याद रखना, क्योंकि हम यूपीएससी मेंस के लिए कर रहे हैं तो इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल में चल रहा हूँ, क्लियर है। तो उसके बाद जो दस विलेज के ऊपर जो कोर्ट होता था उसे संग्रहण बोला जाता था, ठीक है, संग्रहण। अगर 400 विलेजेस के ऊपर जो कोर्ट होता था उसे द्रोणामुख बोला जाता था। 800 विलेजेस के ऊपर जो कोर्ट होता था उसे स्थानीय बोला जाता था, ठीक है, स्थानीय। अब यहाँ पे हर कोर्ट में तीन तीन यहाँ पे धर्मासत होते थे और तीन अमत्यास होते थे यहाँ पे, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये आप लोगों को पता होने चाहिए। सो तो आगे हम यहाँ पे देखने को मिलेगा कि तक्षशिला में यहाँ पे जो रिवोल्ट होता है, ठीक है, वो अमत्यास के यहाँ पे होता है, क्योंकि वो इनसे बहुत ज़्यादा फेडअप यहाँ पे दुखी हो जाते हैं यहाँ पे, जिसकी वजह से रिवोल्ट देखने को मिलता है, जो कि अशोका के द्वारा उसे सप्रेस किया गया था, ठीक है। तो वो हम आगे देखेंगे, बिंदुसार वाला जो टॉपिक होगा। तो यहाँ पे जो डिसीजन होते हैं लोअर कोर्ट के, उसे यहाँ पे अपर कोर्ट में भी चैलेंज किया जा सकता है, जैसे कि आज के समय में होता है। अगर तो सिविल कोर्ट में आप लोगों को कोई भी केस लगा है कि गलत है, आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हो। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अगर आपको कोई भी केस लगा कि ये सही नहीं है तो हाई कोर्ट में जा सकते हो। हाई कोर्ट का अगर आपको लगता है सुप्रीम कोर्ट जाओ, ठीक है। तो आप ऐसे यहाँ पे हायरार्की यहाँ पे फॉलो कर सकते हो नीचे से ऊपर तक, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट से यहाँ पे ऊपर नहीं होता, अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आता इससे ऊपर आप नहीं जा सकते, ठीक है। वो तो यहाँ पे अपेक्स कोर्ट है। तो यहाँ पे जो अपील करते हैं, जो आखिरी कोर्ट यहाँ पे किसका होता था, यहाँ पे राजा, राजा के पास वो जा सकते थे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट आप इसे मान सकते हैं। तो यहाँ पे राजा के पास अधिकार होते थे किसी को सजा देने के या किसी को माफ करने के, ठीक है। तो यहाँ पे जो कोर्ट में यहाँ पे जो केसेस वगैरह हैं वो यहाँ पे सुना करते थे। सो डिसीजन यहाँ पे लिए जाते थे जो भी यहाँ पे लॉ लिखे गए हैं, ट्रेडिशन, रिचुअल्स या राइट्स, ठीक है, तो उस बेसिस के ऊपर। सो पनिशमेंट यहाँ पे जो दी जाती थी, जजमेंट जो की जाती थी यहाँ पे जो लॉ लिखे हुए हैं, ठीक है, जैसे मनु के द्वारा हो गया या और भी लॉ मेकर्स बहुत सारे हो गए उनके द्वारा जो लिखे गए हैं, या जो भी यहाँ पे प्रचलित जो उस समय में परंपराएं थी उसके अनुसार भी यहाँ पे पनिशमेंट दी जाती थी। सो चाणक्य और मेगस्थनीज यहाँ पे दोनों ने बताया है कि यहाँ पे स्ट्रिक्ट पनिशमेंट का सिस्टम हुआ करता था। यहाँ पे फाइन्स यहाँ पे लगाए जाते थे जो छोटे मोटे क्राइम यहाँ पे होते थे, और यहाँ पे जो थेफ्ट वगैरह होते हैं उस में जो हैंड या फुट, ठीक है, इसे यहाँ पे जो उंगलियां ये अंग जो होते थे वो काट दिया करते थे।
इस प्रकार की यहाँ पे सजा दी जाती थी। Tax default, destroying the public property, cutting off the sacred, जो पवित्र पेड़ होते हैं उसे काटना हो गया, ठीक है, तो उन्हें तो यहाँ पे मृत्यु दंड यहाँ पे दिया जाता था। सो ट्रेजरी जो होते थे, ठीक है, इन्हें भी यहाँ पे डेथ पनिशमेंट दी जाती थी। सो यहाँ पे स्ट्रिक्ट पनिशमेंट थी, यहाँ पे क्राइम्स तो यहाँ पे बहुत ही कम हुआ करते थे, ठीक है। तो ब्राह्मण, जैसे कि हमने लास्ट में भी इसके बारे में बात की थी, अगर ब्राह्मण्स के द्वारा कोई भी इस प्रकार के कार्य किए जाते हैं तो उन्हें यहाँ पे मृत्यु दंड नहीं दिया जाता था, या तो पानी में डुबो कर मार देते थे, या अगर छोटे मोटे उनके द्वारा चोरी वगैरह की जाती थी तो उन्हें क्या करते थे, माइंस वगैरह में काम करने के लिए भेज देते थे। अब यहाँ पे जो शूद्र लोग वगैरह उधर काम कर ले होते थे तो उनकी यहाँ पे सेल्फ रिस्पेक्ट को बहुत ज़्यादा ठेस पहुँचती थी, ठीक है। तो इस प्रकार के यहाँ पे अलग अलग पनिशमेंट्स दी जाती थी। तो अगर आपको नोट्स चाहिए ये सभी बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे, कमेंट सेक्शन में नंबर गिवन है, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देख लेते हैं। सो यहाँ पे जो मिनिस्टर्स हैं, ठीक है, अब उन्हें अपॉइंट किया जाता था यहाँ पे फाइनेंशियल मिनिस्टर, ठीक है, जिसे बोला जाता है समाहर्ता। तो यहाँ पे लैंड रिवेन्यू देख लेते हैं। दो तरह के यहाँ पे लैंड होती थी एम्पायर में, एक तो थी पर्सनल लैंड जो फार्मर्स के पास हुआ करती थी, दूसरी लैंड जो स्टेट के पास हुआ करती थी, ठीक है। जो स्टेट से यहाँ पे लैंड होती थी, जो यहाँ पे लोग कार्य करते थे, उनसे जो टैक्स वसूला जाता था, ठीक है, उनसे जो इनकम आती थी उसे क्या बोला जाता था, उसे सीता बोला जाता था। जो इनकम पीजेंट के जो किसान, जो किसानों के जो लैंड होती थी वहां से आती थी, उसे बाग बोला जाता था, ठीक है। सो ए यहाँ पे साइलेंट रहेगा, सो मेनली हिंदी के वर्ड्स हैं ये। सो लैंड रिवेन्यू यहाँ पे वन सिक्स से लेके वन फोर तक यहाँ पे लगाए जाते थे। ग्रीक स्कॉलर्स के यहाँ पे द्वारा बोले गए हैं कि जो लैंड के जो प्रोडक्ट्स थे उनके ऊपर भी यहाँ पे टैक्स लगाया जाता था, जिन्हें वनकार या सेतु बोला जाता था। जैसे फ्रूट, फ्लावर, वेजिटेबल्स के ऊपर जो टैक्स लगाया जाता था उसे सेतु बोला जाता था। अब यहाँ पे ये जो इनकम जनरेट होती थी टैक्सी से, ठीक है, ऐसे यहाँ पे लोगों के कल्याण के लिए, फार्मर्स के कल्याण के लिए, भलाई के लिए यहाँ पे लगाई जाते थे। सो यहाँ पे जो फार्मर्स के यहाँ पे वेलफेयर के लिए, जैसे चंद्रगुप्त के द्वारा यहाँ पे केनाल्स का यहाँ पे निर्माण करवाया जाता था, जैसे कि यहाँ पे सुदर्शन लेक बनवाई गई थी वेस्टर्न प्रोविंस में, हमने लास्ट में देखा था, ठीक है। जो गवर्नर था उस समय में, कौन गवर्नर था अभी हमने देखा था, पुष्पा गुप्ता, ठीक है। तो यहाँ पे ये कार्य करवाए जाते थे। सो फेमाइन के समय में यहाँ पे जो लैंड रिवेन्यू था इसे खारिज कर दिया जाता था, इसे नहीं लिया जाता था, ठीक है। तो गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे इन्हें मदद दी जाती थी उस समय में, इतना ज़्यादा यहाँ पे दयावान थे यहाँ पे। तो अदर सोर्सेज ऑफ इनकम यहाँ पे देख लेते हैं। सो, इसके अलावा यहाँ पे जो अदर सोर्सेज हैं स्टेट इनकम के, वो टैक्स यहाँ पे इरिगेशन, फॉरेस्ट, अदर ऑक्यूपेशन जो हुआ करते थे उनके ऊपर टैक्स लगाया जाता था। कौटिल्य ने कौटिल्य ने यहाँ पे ट्रेड के ऊपर ज़्यादा फोकस करा, फॉरेन जो ट्रेड है इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करा कि उन्हें एनकरेज किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन जो ट्रेड है, व्यापार, वो किया जा सके। सो टैक्सेस यहाँ पे अलग अलग प्रोडक्ट के ऊपर अलग अलग यहाँ पे लगाए जाते थे। लग्जरियस गुड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स लगाए जाते थे, ठीक है, सोना हो गया, this one.
हीरे जवाहरात। तो यहाँ पे इसके अलावा जो टैक्सेस वसूला करते थे माइंस के ऊपर भी, वाइन मैन्युफैक्चरर के ऊपर, साल्ट के ऊपर और प्रोस्टिट्यूट के ऊपर भी यहाँ पे टैक्स लगाए जाते थे, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा सोर्स क्या था इनकम का, फाइन, ठीक है, फाइन यहाँ पे अलग अलग लगाए जाते थे। अब खर्चा कहाँ पे किया जाता था, राजा के ऊपर यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सपेंस यहाँ पे किया जाता था, ड्रेस के ऊपर जो उनकी, ठीक है, जो उनकी ड्रेस उनके द्वारा जो पाई जाती थी। उसके अलावा यहाँ पे जो लिविंग स्टैंडर्ड हो गया, सैलरी हो गया सिविल और मिलिट्री ऑफिसर्स की, और यहाँ पे जो construction of the forts, religious institution हो गया, चैरिटी, कैनाल, ठीक है, जो नहरें बनवाई जाती थी, अस्पताल जो बनवाए जाते थे, सो इनके ऊपर यहाँ पे मेनली फोकस किया जाता था, ठीक है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, स्पाई सिस्टम कैसा था। चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ पे बहुत बड़ा यहाँ पे गुप्तचर जासूस यहाँ पे नेटवर्क बनाया हुआ था किंगडम में। तो जो अधिकारी थे और जो आम नागरिक थे उन्हें पता था कि यहाँ पे जो स्पाई हैं वो जासूस हैं, हर जगह यहाँ पे फैले हुए हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे राजा को रिपोर्ट करा करते थे क्या एम्पायर में यहाँ पे चल रहा है साम्राज्य में। हर सिपाही जो जासूस होता था उसके पीछे भी यहाँ पे एक जासूस लगाया होता था यहाँ पे, लेकिन पहले वाले को नहीं पता कि उसके पीछे यहाँ पे जासूस लगाया हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार के यहाँ पे कड़े बंदोबस्त यहाँ पे किए जाते थे। सो स्पाई यहाँ पे जो होते थे इंटेलिजेंट ऑनेस्ट होते थे। बहुत सारे डिपार्टमेंट यहाँ पे स्पाई सिस्टम में हुआ करते थे, बड़े और छोटे। यहाँ पे जितने भी डिपार्टमेंट थे ये चाणक्य के अंडर हुआ करते थे। और यहाँ पे रॉयल जो पैलेस था वहाँ पे जो वुमेन स्पाइस यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जासूस जो राजा की हिफाजत किया करते थे। खाना जो राजा को दिया जाता था वो भी चेक किया जाता था पहले, ठीक है, जिसके द्वारा बनाया जाता था। लाइक जैसे कि I hope आप लोगों ने वो वाली मूवी देखी होगी जो जो जोधा अकबर मूवी है, ठीक है, उसकी ऋतिक रोशन की, ठीक है, जब वो यहाँ पे ऐश्वर्या राय खाना बनाती है तो चेक करना होता है, ठीक है। सो इस प्रकार से यहाँ पे तो उसके बाद यहाँ पे स्पाई इनके कोड वर्ड्स हुआ करते थे। चाणक्य यहाँ पे स्पाइस को दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ था। एक तो यहाँ पे जो एक ही जगह के ऊपर तैनात रहते हैं उन्हें तो यहाँ पे संस्थान बोला जाता था। दूसरा यहाँ पे जो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे उन्हें संचारण बोला जाता था, ठीक है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देख लेते हैं। पावरफुल आर्मी, छः lakh infantry, thirty thousand cavalry, nine thousand elephants, eight hundred chariots देखने को मिलते थे। यहाँ पे वॉरियर्स यहाँ पे हर चैरियट के ऊपर होते थे और यहाँ पे फोर यहाँ पे एलिफेंट के ऊपर देखने को मिलते थे। टोटल स्ट्रेंथ यहाँ पे सेवन लाख थी। इनकी सैलरी इन्हें कैश में दिया करते थे और एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे जो आर्मी का देखरेख जो थी वो सेनापति के अंडर थी यहाँ पे, जिसे जिसे महाबल अध्यक्ष यहाँ पे बोला जाता था। सो इनकी सैलरी जो थी वो प्राइम मिनिस्टर की सैलरी के इक्वल थी, ठीक है, महाबल अध्यक्ष यानी कि जो सेनापति होता था।
तो उसके बाद यहाँ पे कमेटी मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन में यहाँ पे सो वास्ट एम्पायर था, पावरफुल यहाँ पे आर्मी थी। सो थर्टी मेंबर्स की यहाँ पे कमेटी थी, छः कमेटी थी पाँच पाँच लोगों की, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ देख रेख यहाँ पे की जाती थी। यहाँ पे जैसे नेवल कमेटी होगी, अब यहाँ पे जो अरेंजमेंट है शिप्स की वो देखा करते थे। यहाँ पे सोल्जर्स को ट्रेनिंग दी जाती थी कि जो समुद्री डाकू हैं उनसे किस प्रकार से फाइट की जा सके। ट्रांसपोर्ट कमेटी, यहाँ पे ये जो कमेटी अरेंजमेंट किया करती थी फ्री मूवमेंट यहाँ पे कि आर्मी किस प्रकार से यहाँ पे जाएगी, वॉर मटेरियल किस प्रकार से यहाँ पे सप्लाई किए जाएंगे, उन्हें राशन दिया जाएगा, बुलॉक कार्स यहाँ पे अरेंज किए जाएंगे कि आर्मी को यहाँ पे बैटल फील्ड में भेजना, ये सारे काम इनके द्वारा किए जाते थे। इन्फेंट्री, अब यहाँ पे इन्फेंट्री विंग की देखभाल करना, एलिफेंट्स यहाँ पे अरेंज करना, एलिफेंट्स को यहाँ पे जो हेड होता था उसे हस्ती अध्यक्ष बोला जाता था। और यहाँ पे जो कमेटी अरेंजमेंट करती थी इनकी ट्रेनिंग के एलिफेंट को वॉर के दौरान किस प्रकार से यहाँ पे क्या क्या करना है, तो ये सारे कार्य थे। कैवलरी, यहाँ पे जो कमेटी थी वो मेंटेन करती थी और ट्रेन करती थी हॉर्सेस को, यहाँ पे इन्हें फिट रखती थी और यहाँ पे इनके जो अध्यक्ष होता था उसे अश्व अध्यक्ष बोला जाता था। चैरियर्स, यहाँ पे जो कमेटी है अरेंजमेंट करती थी चैरियर्स की और यहाँ पे रिक्रूट करती थी नए नए यहाँ पे थ्री वॉरियर हर चैरियर्स के लिए उन्हें ट्रेनिंग यहाँ पे दी जाती थी। रिवॉर्ड्स भी दिए जाते थे, जैसे कि आज के समय में यहाँ पे रिवॉर्ड्स दिए जाती हैं ब्रेवरी के लिए, उस प्रकार से उस समय में भी दिए जाते थे। सो अर्थशास्त्र में लिखा हुआ है कि जो अगर तो दूसरा जो एनिमी दुश्मन राजा है, अगर तो उसको कोई सिर काट के लाएगा उसे एक लाख पन्ना यहाँ पे दिया जाता था। अगर तो सेनापति का सिर काट के लाएगा तो उसे पचास हजार दिए जाएंगे। एलिफेंट्स और जो चैरियट्स ग्रुप के इनके जो वो होते थे यहाँ पे सेना नायक, ठीक है, अगर उन्हें कोई मारेगा तो उन्हें फाइव थाउजेंड इनाम दिया जाएगा। यहाँ पे कैवलरी हर्ड के जो किलिंग इन्हें मारा जाएगा थाउजेंड दिए जाएंगे। अगर तो कोई ओपोनेंट जो सोल्जर था उनका कोई सिर काट के लाएगा तो उसे भी यहाँ पे बीस यहाँ पे पन्ना दिए जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से फोर्स यहाँ पे chandragupta maurya के द्वारा यहाँ पे प्रोटेक्शन एम्पायर की बहुत ज़्यादा जरूरी थी, जैसे पाटलिपुत्र हो गया, अदर सिटीज़ हो गया। सो यहाँ पे फोर्ट्स जो किले होते थे वो बनवाए जाते थे, ठीक है। किले यहाँ पे बहुत बड़े बड़े यहाँ पे होते थे। सो उन्हें यहाँ पे जो अलग अलग इनके जो सिद्धांत यहाँ पे प्रिंसिपल्स हुए थे होते थे उन्हें फॉलो करके ही यहाँ पे ये बनवाते थे। फोर्ट्स यहाँ पे आउटर वॉल्स बहुत लंबी हुआ करती थी, यहाँ पे डीप ड्रेंचेस इनके आसपास होते थे, ठीक है। यहाँ पे जो खाई होती थी उसमें पानी छोड़ दिया जाता था, ठीक है। यहाँ पे सो इस प्रकार से ये सारी कार्य व्यवस्था की जाती थी। ब्यूरोक्रेसी, यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी उस सिस्टम में देखने को मिलती थी फर्स्ट टाइम एंशिएंट टाइम में। सो यहाँ पे हाई सैलरी दी जाती थी, स्टेट इनकम का जो ज़्यादातर पैसा था वो इसके ऊपर खर्च हो जाता था। सेनापति प्राइम मिनिस्टर को forty eight thousand per annum salary दी जाती थी, ठीक है, पन्ना। हेड ऑफ द ट्रेजरी यहाँ पे और टैक्स कलेक्टर यहाँ पे, ठीक है, सो इन्हें ट्वेंटी फोर थाउजेंड, अदर मिनिस्टर्स यहाँ पे थे ट्वेल्व थाउजेंड, क्लर्क फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पे बहुत बड़ा गैप देखने को मिलता था यहाँ पे सैलरीज में इनकी, ठीक है। तो उस समय में यहाँ पे जो कॉइन्स थे, ठीक है, अलग अलग सिंबल्स का यहाँ पे यूज़ किया जाता था, पंच मार्क कॉइन जो बनाए जाते थे, ठीक है। तो this one.
सो नेक्स्ट बिंदुसार के बारे में देख लेते हैं। सो बिंदुसार के फादर chandragupta maurya थे। सो इनकी यहाँ पे जो मृत्यु के बाद, यहाँ पे चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद बिंदुसार ही आगे राज्य इन्होंने संभाला। सो बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर और पुराण में यहाँ पे लिखा गया है कि इनका जो नेम है बिंदुसार, और जो वायु पुराण में देखने को मिला सो उन्हें यहाँ पे बदरसार के नाम से यहाँ पे बुलाया गया, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रीक राइटर्स यहाँ पे जो इनके नाम यहाँ पे दिए गए हैं अमित्रो चैदिर और यहाँ पे या अलित्रो चैदिस। तो यहाँ पे संस्कृत ट्रांसलेशन है यहाँ पे वर्ड की, ठीक है, जिसका यहाँ पे अमित्रा घटक, तो जिसका मतलब होता है यहाँ पे किलिंग ऑफ द एनिमीज, दुश्मनों को मारना, ठीक है, यहाँ पे शत्रुओं को मारने वाला। तो यहाँ पे जो रूलिंग पीरियड है बिंदुसार का यहाँ पे 25 ईयर्स है, 298 बीसी से लेके 273 बीसी तक। सो, इस पीरियड के दौरान यहाँ पे किंगडम को, अपने किंगडम को इसने मेंटेन करके रखा, ठीक है, यहाँ पे कंटिन्यू रखा जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशन था। यहाँ पे जो कुछ हिस्टोरियंस थे उनके द्वारा यहाँ पे इन्होंने जो साउथ इंडिया ठीक है उसे भी कॉन्कर किया था, वो बिंदुसार के द्वारा किया गया था। जैसे कि यहाँ पे 16 रूलर्स और मिनिस्टर्स जो साउथ में थे मैसूर तक, ठीक है, उन्हें मारकर यहाँ पे अपनी टेरिटरी को यहाँ पे आगे तक बढ़ाया। सो इस प्रकार का मानना है कि ये बिंदुसार के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो नेक्स्ट यहाँ पे रिवोल्ट जो तक्षशिला में हुआ था, सो इंपॉर्टेंट इवेंट जो बिंदुसार के साम्राज्य में हुआ था वो था रिवोल्ट। सो दिव्य वदना यहाँ पे उसमें बोला गया है कि जो उस समय में जो रिवोल्ट था तक्षशिला में, ठीक है, तो यहाँ पे जो बिंदुसार का जो बड़ा बेटा था सो सुशीमा, सुशीम, ठीक है, सुशीम, उसे भेजा गया था, वो गवर्नर था यहाँ पे सुशीम यहाँ पे। लेकिन ये जो रिवोल्ट था उसे सप्रेस नहीं कर सका। बिंदुसार ने अपने छोटे बेटे को अशोका को यहाँ पे रिवोल्ट को क्रश करने के लिए, दबाने के लिए यहाँ पे भेजा। तो अशोका ने यहाँ पे तक्षशिला में जब वो पहुंचा तो उसका यहाँ पे एक फ्रेंडली वे था यहाँ पे लोगों से मुलाकात करने का, और यहाँ पे उन्होंने क्या करा तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे लोगों ने कि वो राजा के खिलाफ नहीं है, ना ही सुशीम के खिलाफ हैं यहाँ पे, लेकिन वो यहाँ का जो क्रूल अमत्यास, ठीक है, यहाँ पे जो शासन व्यवस्था थी, जो सॉरी जो क्या बोलते हैं उसे, कोर्ट सिस्टम है जो, ठीक है, और भी यहाँ पे अदर अधिकारी जो हैं उनसे वो बहुत ज़्यादा दुखी हो चुके हैं। सो अशोका यहाँ पे उसने इस यहाँ पे ये जो रिवोल्ट हुआ था इसका कारण पता लगाया और यहाँ पे उसने क्या करा, यहाँ पे ये जो रिवोल्ट था उसे यहाँ पे दबाया, <coughs> सॉरी, और यहाँ पे शांति व्यवस्था यहाँ पे बनाई। तो नेक्स्ट यहाँ पे फॉरेन रिलेशन किस प्रकार के थे यहाँ पे बिंदुसार के। सो बिंदुसार यहाँ पे फार साइटेड रूलर था यहाँ पे, और यहाँ पे फॉरेन पॉलिसी अपने फादर की तरह ही थी। यहाँ पे रिलेशन, यहाँ पे फ्रेंडली रिलेशन हुआ करते थे फॉरेन कंट्री के साथ। सो यहाँ पे सेलुकस यहाँ पे जो इन्हीं के साम्राज्य में जब इनका शासन टाइम पीरियड था उस समय में इसकी मृत्यु हुई थी। और यहाँ पे उसके आगे जो उत्तराधिकारी थे एंटीऑक्स, सो सीरियन किंग, ठीक है, तो ये बने यहाँ पे बिंदुसार के, इनके साथ भी यहाँ पे अच्छे रिलेशन थे। सो बिंदुसार ने यहाँ पे डिमांड करी अंजीर की और वाइन की, ठीक है। अंजीर क्या होता है, यहाँ पे एक फ्रूट होता है, इस प्रकार का यहाँ पे फ्रूट होता है अंजीर का। और यहाँ पे एक फिलोसोफर की भी डिमांड करी। तो एंटीऑकस ने यहाँ पे अंजीर और वाइन तो यहाँ पे भेज दी, लेकिन यहाँ पे जो फिलोसोफर है उसे यहाँ पे देने से मना कर दिया और बोला कि यहाँ पे ग्रीक्स यहाँ पे फिलोसोफर को नहीं भेजते हैं। और यहाँ पे बोला कि जो उनके कानून है वो मंजूरी नहीं देते कि वो फिलोसोफर को यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज में इस प्रकार से भेजें। तो यहाँ पे स्ट्रैबो के अनुसार जो एंटीऑकस यहाँ पे सीरिया के जो राजा थे, इन्होंने जो एम्बेसडर यहाँ पे भेजा था उसका नाम था यहाँ पे डी मैक्स, डी मैक्स यहाँ पे बिंदुसार के दरबार में भेजा। सो उसके बाद प्लिनी यहाँ पे मेंशन करते हैं कि जो टॉलमी यहाँ पे जो फिलाडेल्फस यहाँ पे जो इजिप्ट के रूलर है, अब इनके द्वारा भी यहाँ पे एम्बेसडर भेजा गया जिसका नाम डियोनिशियस है, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सो ये एम्बेसडर जो बिंदुसार के समय में यहाँ पे आए थे, सो ये याद रखना है। सो लास्ट टॉपिक यहाँ पे डेथ के बारे में देख लेते हैं। सो ऐसा माना जाता है कि बिंदुसार का यहाँ पे जो डेथ हुई थी वो 273 बीसी में हुई थी, लेकिन यहाँ पे इनके बहुत सारे पुत्र हुआ करते थे, इनके सन हुआ करते थे जो आपस में यहाँ पे एक दूसरे के साथ लड़ते रहते थे। सो आखिरी समय जो बिंदुसार का था ये यहाँ पे पूरा दुखों से भरा हुआ था। और यहाँ पे जो महावंश है, महावंशा, वहां पे भी लिखा हुआ है कि जो अशोका ने अपने 99 ब्रदर्स को मार के फिर यहाँ पे राजगद्दी हासिल की थी, ठीक है। यहाँ पे एक जो पुत्र था उसे छोड़ दिया था टीसा, तो उसने यहाँ पे राजगद्दी हासिल की थी, ठीक है, अशोका ने। इसके बारे में हम पार्ट नंबर टू में देखेंगे। सो आखिरी समय में यहाँ पे आजीविका सेक्ट जो था, ठीक है, उसे यहाँ पे अडॉप्ट कर लिया था बिंदुसार ने। सो आई होप आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आया होगा मौर्यन एम्पायर के बारे में। सो, आगे हम देखेंगे पार्ट नंबर टू में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.